हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स ये देखिए आज हमने कितना सुन्दर सा ये रंगोली टाइप का ये डोल बैट बनाया है जिससे बनाना बहुत ही आसान है इसके लिए मैंने याँ पर फटे पराने पैटों का यूज किया है आप इस पैटी सेट भी ले सकते हैं जो भी थोड़ा थिक कबडा हो उसका यूज इसमें आप कर सकते हैं ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है तो चले इसे बनाना सुन्दू करते हैं तो आज हम भटे पुराने पैंट में से दोर मेंट बनाएंगे जिसे बनाना बहुत आसान है तो चले श्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लेक्स को लेंगे पैंटी में लेग है उसे लेंगे और इसको हम एक जैसा फैले काटके तयार कर लेंगे यानिकि जो इसनी आज होती है उसे निकाल देंगे इसको मैंने इस तरही के से कटकल लिया है तो अब हम कोई छोटा सा ठकल लेंगे और इसके हम गोल-गोल पीस कट करेंगे तो इस तरही के से हम अब ने इस पे निसाल लगा लेंगे एक चॉपी यल्प से यह जायक है तो इससी तरीके से हम अमस्के गोल-गोल पीस कटकर लेंगे तो इसी तरीके से हम ऐसी प्रीृ?? अब जितने हम कलर में लायेंगे इससाद होक उन सभिभ में इस तरीके से गटकर लेंगे कि यह देखिए मैंने यहां फर ब्लैक और वाइट के यहां पर एक कपड़ा लिया है तो अब हम इसे सिलेंगे तो सबसे पहले नहीं को आघ होंगे तो इस तरहीके से सिर्फ जा press in इस तरहीके से और इस पे हम संपस्ति नगा लेए जाएँगे इस तरीके से हम इससे हम इसे रखेंगे जो हमने dus कुणिए कटिया है और इस तरीके से हमें इसके टार हैं और आदा इंची का हम इसके ऊपर रखना है जिसे हमारी बहुती इच्छी डियानाएगी इस तरीके से तो हमसिता से भी यहादा इंची का छोड़ देमें अब हम इसको इस तरीके से रखेंगे यह हमारा एंड आ गया है तो अब हम इसे यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे यानि कि जो हमने आदा इंची का पहले गयव छोड़ा था उसके हम इस तरीके से नीचे रखेंगे इस तरीके हमने पूरा राउंब राउंड वाइट कलर लगा लिया है तो अब हम इसके बाद ब्लैक कलर लाएंगे इस पर यही से जांसे हमने वसीन को छोड़ा था तो जो हमने ब्लैक को कट किया था तो अब हम जहां पर हमने स्लाइड अलाई थी उसी के ऊपर इसको रखेंगे और इसी तरीके से हम इस पर भी स्लाइड आ रहेंगे तो इस तरीके से ब्लैक का भी हमने एक पूरा राउंड लगा लिए तो फिर से हम ब्लैक का एक और राउंड लगाएंगे अब हम इसके बाद ब्लैक लगाएंगे के वाइट लगा लिया है तो अब हम इसके बाद ब्लैक लगाएंगे तो पहले हम इनको सेट कर लेते हैं इसके, क्योंकि बहुती कम सेट कर लेते हैं इसमें, इस नहीं से हम इनको सेट कर लेंगे मैं इसको यहां तक लगा लिया है, तो पहले मैंने वाइट लगा है, उसके बाद बलेक, फिरसी बलेक, फिर वाइट, फिर बलेक, तो अब हम यहां पर वाइट लगाएंगे तो यह देखिए हमारा कितना खूपसूरत सा लग रहा है, तो इसको हम सुई और धागे से टाक लेगे, तो इससे हम टाक लेते हैं तो इसको मैंने सिल लिया है तो यह हमारा कितना सुन्दर सा यह डूर्मेट लग रहा है इसको मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है मैंने इसको फटे पुराने पेंटों में से बनाया है जिसे बनाना बहुत ही आसान है इसको मैंने एक डिपे के धकन यानि की जो डिपे क हमारा केप होता है उसकी हेल्प से मैंने इसको बना लिया है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और सेयर करें फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तक तक के लिए बाई बाई टेक केर